Welcome to Chemistry Academy students. आज की वीडियो में केमिस्ट्री का एक मोस्ट Important Question पढ़ेंगे जो कि पिछले सालों में NEET एग्जाम में आ चुका है। इससे रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन आ जाए तो आप आसानी से सॉल्व कर सकते हो। क्वेश्चन को गौर से समझना ज़रूरी नहीं है कि यही क्वेश्चन पेपर में पूछा जाए, लेकिन इससे रिलेटेड क्वेश्चन आ जाए तो भी आप लोग सॉल्व कर सकते हैं। क्वेश्चन में ये पूछा गया है, गौर से ज़रा देखना, कहता है which of the following represent the mode of hybridization S P two, S P two, S P, S P. यहाँ पे ना आपको चार, चार कंपाउंड दिए गए और इनमें आपने बताना है कि जो हाइब्रिडाइजेशन का ऑर्डर है ना, पहले S P two, S P two होगा, फिर एस पी, एस पी होगा, इन चारों में से बताना है। इसके लिए एक सिंपल से एक ट्रिक आप लोगों ने ज़हन में रखना है कि अगर दो कार्बन के दरमियान आ जाए जी डबल बॉन्ड, तो इसका मतलब दोनों की हाइब्रिडाइजेशन क्या होगी जी, S P two, S P two होगी। अगर दो के दरमियान आ जाए इस तरह ट्रिपल बॉन्ड आ जाए तो इसका मतलब दोनों की हाइब्रिडाइजेशन क्या होगी, एस पी, एस पी। तो हम क्या करेंगे, देखा हाइब्रिडाइजेशन का जो ऑर्डर दिया गया वो भी यही है, S P two, S P two, S P, S P. तो हम क्या करेंगे, पहले ऐसे दो एटम देखेंगे जिनके दरमियान डबल बॉन्ड आ जाए, फिर हम ऐसे दो एटम देखेंगे जिनके दरमियान ट्रिपल बॉन्ड आ जाए। इसका मतलब ये एस पी टू होगा और ये भी एस पी टू होगा, लेकिन जिनके दरमियान ट्रिपल बॉन्ड है वो एस पी एस पी होंगे। ठीक है, मैंने अभी बताया कि डबल बॉन्ड होगा तो S P two, triple bond होगा तो एस पी। अब देखिए पहले ऑप्शन को देखते हैं कि ये कार्बन और ये वाला जो कार्बन है इनके दरमियान कौन सा बॉन्ड आ रहा है, डबल बॉन्ड। इसका मतलब ये एस पी टू है और ये भी एस पी टू है। लेकिन नेक्स्ट दो कार्बन को देखा जाए तो कार्बन और नाइट्रोजन है, कार्बन और नाइट्रोजन के दरमियान कौन सा बॉन्ड है, ट्रिपल बॉन्ड आ रहा है। तो इसका मतलब है कि कार्बन और नाइट्रोजन की जो हाइब्रिडाइजेशन होगी वो होगी एस पी एस पी। ठीक है, और इन दोनों की क्या होगी, एस पी टू होगी, और इसकी भी क्या होगी, एस पी टू होगी। क्वेश्चन में भी यही पूछा गया कि S P two, S P two, यहाँ पे देख सकते हैं ये एस पी टू, फिर से एस पी टू, उसके बाद आगे फिर से क्या एस पी, एस पी। तो इसका मतलब है कि इस क्वेश्चन का जो ए ऑप्शन है ना वो करेक्ट ऑप्शन है, क्योंकि ए ऑप्शन में S P two, S P two और एस पी, एस पी हाइब्रिडाइजेशन आ रही है, इसलिए इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन करेक्ट है। उम्मीद है कि सारे बच्चों को ये क्वेश्चन अच्छा लगा है। अगर आपको भी क्वेश्चन अच्छा लगा है तो प्लीज़ मेरे चैनल Chemistry Academy सब्सक्राइब कर दें, वीडियो को लाइक कर दें और शेयर कर दें। अल्लाह हाफिज़।